हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Class 11th English का Hornbill Book से एक poem father to son, ठीक है। इसके poet है Elizabeth Jennings। देखिए, इस poem में हमें पढ़ने को मिलेगा कि एक फादर अपने बेटे को लेके क्या-क्या चीज़ सोचते हैं, क्या-क्या चीज़ से परेशान है, क्या-क्या चीज़ का फिक्र है उन्हें और क्या-क्या चीज़ का दुख है उन्हें, ठीक है, और क्या-क्या चीज़ से उन्हें खुशी मिलेगा, ये सब चीज़ हमें जानने को मिलेगा इस poem में। देखिए, काफ़ी अच्छा poem है, आप ज़रूर इसको अंत तक सुनिए, बहुत चीज़ आपको अच्छा लगेगा इसमें। देखिए, स्टार्ट करते हैं पहले स्टैंजा से। टोटल कितने स्टैंजा हैं? एक, दो, तीन, चार स्टैंजा है टोटल। चलिए, सबसे पहले लिखा है आई। इस, आ, poem में जो स्पीकर है फादर है, ठीक है। फादर बोलते हैं कि I do not understand this child though we have lived together now in the same house for years. बोलते हैं कि चूँकि भले ही हम लोग इस, इसी घर में सालों तक, सालों तक एक साथ रहे हैं, लेकिन अब तक मैं अपने बच्चे को समझ नहीं पाया। अब यहाँ पे poet जो है एलिजाबेथ, उन्होंने चाइल्ड वर्ड इस्तेमाल किया है, तो इस वर्ड से हमें समझ में आना है कि उनका जो बेटा है वो यंग है, थोड़ा कम ही एज का लग रहा है, ठीक है। चलिए, तो वो पिताजी बोलते, एक फादर बोलते हैं कि मैं अपने बेटे को भले ही इस घर में सालों हम लोग एक साथ रहे, लेकिन अभी तक मैं अपने बेटे को समझ नहीं पाया हूँ। तो पिताजी यहाँ पे अपना कन्फ्यूजन और फ्रस्ट्रेशन एक्सप्रेस कर रहे हैं। ये दो वर्ड याद रखिएगा, ठीक है। पिताजी कंफ्यूज्ड है और फ्रस्ट्रेटेड है कि क्यों वो अपने बेटे को समझ नहीं पा रहे, ठीक है। और ये लाइन से हमें ये भी क्लियर हो रहा है कि यहाँ पे पिता, फादर और सन में क्या है, एक इमोशनल डिस्टेंस है। फिजिकली दोनों एक साथ है, लेकिन इमोशनली कोई भी फीलिंग शेयर नहीं करते, इमोशनल डिस्टेंस है दोनों में। ये सब वर्ड याद रखेंगे आप, ठीक है। चलिए फिर आगे देखिए, I know nothing of him so try to build up a relationship from how he was when he small. पिताजी अब बोलते हैं कि मुझे अपने बेटे के बारे में कुछ भी नहीं मालूम, बेटे के बारे में नहीं मालूम मतलब बेटे के इंटरेस्ट के बारे में नहीं मालूम, बेटे को क्या पसंद है नहीं पसंद है, ठीक है, बेटा किस रीजन से दुखी है, ये सब चीज़ नहीं मालूम है। तो इसीलिए पिताजी एक बार फिर से कोशिश कर रहे हैं इस रिलेशनशिप को बिल्डअप करने का, फिर से अपने वो पुराने वाले लव को वो, अ, रीगेन करना चाह रहे हैं। जब वो लव, जब इनका बेटा जब बहुत ही छोटा था तब जैसा फीलिंग था दोनों में, वैसा ही फीलिंग वो फिर से बनाना चाह रहे हैं, वैसा रिलेशनशिप फिर से बनाना चाह रहे हैं। बात अगर नहीं समझ रहे, वो यहाँ पे लिखा है कि so try to build up a relationship from how when, from how he was when small. जब वो छोटा था तब तो पिता और बेटे में काफ़ी अच्छा रिलेशनशिप था, लेकिन जैसे जैसे बेटा बड़ा होता गया वैसे वैसे दोनों का बीच में डिस्टेंस कमता गया, लेकिन दोनों ही सेम घर में रह रहे हैं, लेकिन फिर भी डिस्टेंस बढ़ता चला गया, ठीक है। या कौन सा डिस्टेंस का बात हो रहा है, इमोशनल डिस्टेंस का बात हो रहा है, समझे कि नहीं। तो यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि पिताजी जो है वो यर्न कर रहे हैं for a time when he and his son were close. एक ऐसा भी समय था जब ये पिता और बेटे, फादर और सन, काफ़ी क्लोज थे, इमोशनली फिजिकली भी, ठीक है। तो वैसा समय पिताजी फिर से वापस लाना चाह रहे हैं, समझ रहे हैं कि नहीं। चलिए अब यहाँ पे इस स्टेंजा का सबसे मेन लाइन आता है ये लाइन। ये क्वेश्चन है, पोएट यहाँ पे लिखती है कि येट हैव आई किल्ड, मतलब यहाँ पे फादर बोल रहे हैं, खुद ही सोच रहे हैं, खुद से क्वेश्चन कर रहे हैं कि येट हैव आई किल्ड, क्या मैंने ये रिलेशनशिप को खुद ही डिस्ट्रॉय किया है क्या? पिताजी खुद से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो ये क्वेश्चन जो है इसको बोलते हैं रेटोरिकल क्वेश्चन। रेटोरिकल क्वेश्चन मतलब ऐसा क्वेश्चन होता है जिसका आपको आंसर नहीं चाहिए, आप ये क्वेश्चन करते हैं एक इफेक्ट क्रिएट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे पिताजी को आंसर नहीं चाहिए, वो खुद ही सोच रहे हैं कि क्या मैंने ये जो फादर और सन का रिलेशनशिप है, क्या मेरे से ही कोई गलती हुआ जिस वजह से हम दोनों के बीच में इतना ज़्यादा इमोशनल डिस्टेंस आ चुका है, वो सोच रहे हैं। और ये सोच के वो काफ़ी ज़्यादा डर भी जाते हैं, ये क्वेश्चन उनके लिए हॉन्टिंग भी है। बात अगर ही समझ रहे हैं, पिताजी सोचते हैं कि he has failed to become a good father, सोचते हैं कि क्या मेरे से ही कोई गलती हो गया जिससे मैं एक अच्छा पिता नहीं बन पाया, ऐसा वो सोचते हैं। समझे यहाँ तक? चलिए ये हो गया पहला स्टैंजा। अब आइए दूसरे स्टैंजा में देखते हैं क्या है। The seed I spent or sown it where the land is his and none of mine. यहाँ पे भी एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो। यहाँ पे सीड का मतलब है पिताजी का जितना भी एफर्ट लगा है अपने बेटे को पालने पोसने में, रिलेशनशिप बिल्डअप करने में, ठीक है, वो बोलते उसको सीड बोला गया है, ठीक है। तो बोलते हैं क्या मैंने ये बीज, ये जो सीड है, एक ऐसे लैंड पे तो नहीं बो दिया आ, जो लैंड सिर्फ उसका है और मेरा नहीं है, क्या ये सीड कभी ग्रो भी करेगा कि नहीं? उनका जो एफर्ट है रिलेशनशिप को बिल्डअप करने का, ये एफर्ट कभी सक्सेसफुल होगा भी कि नहीं? क्या उनका दोनों का डिस्टेंस या फिर ऐसे ही बरकरार रहेगा, ऐसा यहाँ पे बोल रहे हैं, ठीक है। एक बार फिर से देखिए, द सीड आई स्पेंट और सोन इट, वो सीड, वो बीज जो मैंने बोया है, जो प्यार का बीज मैंने बोया है, ठीक है, वो सारा जो एफर्ट है वो बर्बाद तो नहीं हो जाएगा, ये सीड कभी ग्रो तो करेगा कि नहीं करेगा, यहाँ पे वो ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे हैं। द लैंड, लैंड यहाँ पे बोलने का मतलब है सन्स हार्ट, मतलब कि क्या वो अपने बेटे के दिल में कोई जगह बना पाएंगे कि नहीं, वो मतलब वो जो एफर्ट मार रहे हैं अपने बेटे के दिल में जगह बनाने के लिए एफर्ट मार रहे हैं, ठीक है, तो बोल रहे हैं कि वो दिल जो है वो सिर्फ उसी का है, उस दिल में थोड़ा सा भी जगह नहीं है मेरे लिए, क्या ऐसा बात है क्या, ऐसा वो सोच रहे हैं। पिताजी सोच रहे हैं कि वो अपने बेटे को फोर्स तो नहीं कर सकते कि वो उनका बेटा उनसे प्यार करे, father can not force his son to love, समझ रहे, फादर बस एफर्ट कर सकते हैं, रिजल्ट क्या आएगा वो तो बेटे पे डिपेंड करेगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे लैंड को कंपेयर किया गया है सन्स हार्ट से, तो यहाँ पे पोएटिक डिवाइस हम बोल सकते हैं मेटाफर है, इसको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है इस पर। फिर आगे इसमें लिखा है कि वी यानी फादर और सन स्पीक लाइक स्ट्रेंजर्स, एक अजनबी की तरह बात करते हैं, अनजान व्यक्ति की तरह, ठीक है, दोनों जब आपस में बात करते हैं तो there is no sign of understanding in the air. और जब ये लोग बात करेंगे तो ऐसा नहीं लगेगा कि दोनों फादर और सन बात कर रहे हैं, कोई लगेगा कि एकदम स्ट्रेंजर बात कर रहे हैं, कोई अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है। इन द एयर, यहाँ पे एयर एक एयर बोल के पोइट ने यहाँ पे एक इमेजरी क्रिएट किया है। एयर को आप फील कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को अगर आप फील टच कर सकते हैं तो बोलते हैं उसको पैल्पेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो इमोशनल डिस्टेंस है, ये वर्ड याद रखिएगा, इसको हम बार बार यूज़ कर रहे हैं। ये जो इमोशनल डिस्टेंस है फादर और सन के बीच में, इसको आप फील कर सकते हैं। मगर मतलब अगर आप इनके घर में जाएंगे तो आपको एक बार में पता चल जाएगा कि पिता और बेटे का यहाँ पे बनता नहीं है, दोनों में काफ़ी डिस्टेंस है। तो ये एयर से ये मैसेज जा रहा है, समझे कि नहीं, कि डिस्टेंस जो है उसको आप फील कर सकते हैं, पैल्पेबल है, समझे। और यहाँ पे एयर से एक इमेजरी क्रिएट किया गया है, तो पोएटिक डिवाइस इमेजरी है, इसको भी याद रखिएगा। फिर यहाँ पे फादर और सन को कंपेयर किया गया है स्ट्रेंजर के साथ, और लाइक वर्ड से कंपेयर किया गया है, तो पोएटिक डिवाइस सिमिली भी है, ये इतना याद रखिए, ठीक है। फिर अगले लाइन में फादर कहते हैं कि this child is build to my design yet what he loves I can not share. बोलते कि भले ही ये मेरा सन जो है, मेरा बेटा जो है, मेरे डिज़ाइन का है, इसका रूप रंग, ठीक है, आँख सब मेरे पे गया है, लेकिन what he loves, लेकिन इस बेटे का जो इंटरेस्ट है वो मैं शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, इसका इंटरेस्ट ऐसा कुछ है जो मेरे से अपनाया नहीं जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो लाइन में क्या शो किया गया है, कॉन्ट्रास्ट शो किया गया है, याद रखेंगे इतना बात। चलिए आ जाइए थर्ड स्टैंजा पे। इसमें लिखा है साइलेंस सराउंड्स अस। बोलता है कि दोनों जब एक साथ बैठे होते हैं घर में किसी सोफा पे, तो दोनों कुछ आपस में बात ही नहीं कर पाते, हमेशा सन्नाटा रहता है। I would have him prodigal, very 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 important line, इसको ध्यान से समझिएगा। लिखा है कि I would have him prodigal returning to his father son the home he knew rather than see him make and move his world. बहुत अच्छा लाइन है ये। यहाँ पे पिता इतना मजबूर हो जाते हैं अपने बेटे को पाने के लिए, अपने बेटे का प्यार देखने के लिए, कि वो बोलते हैं कि मेरा बेटा भले ही प्रोडिगल सन बन जाए तो भी मुझे मंजूर है। प्रोडिगल सन क्या होता है? प्रोडिगल सन मतलब एक बाइबल से रेफरेंस है यहाँ पे। एक ऐसा बेटा होता है जो अपने घर को छोड़ के चला जाता है, ठीक है। घर, घर जब छोड़ के जाता है तो अपना जो जितना भी जायदाद का हिस्सा का जो जायदाद होता है वो ले लेता है, ठीक है, अपना नाम का संपत्ति ले लेता है और घर छोड़ के चला जाता है। फिर वो संपत्ति जो भी प्रॉपर्टी वो लिया था उसको वो बाहर जाके वेस्ट कर देता है, ठीक है, पैसा उड़ा देता है। पैसा उड़ाने के बाद उसको अपना मिस्टेक रियलाइज होता है और फिर से वो वापस घर आता है और अपने पिता, पिता से माफ़ी मांगता है, ठीक है। तो ऐसा बेटा, ऐसा बच्चा जो घर छोड़ के चला जाए, बाहर जाके ठोकर खाए और उसके बाद वापस अपना गलती स्वीकार करके घर आए, ऐसे बेटे को बोलते हैं प्रोडिगल सन। तो यहाँ पे ये पिता बोलते हैं कि भले ही ये मेरा बेटा प्रोडिगल ही क्यों ना हो जाए, प्रोडिगल मतलब returning to his father's home, जो धक्का खाने के बाद अपने पिता के घर में वापस आए, वही वाप-, वही घर में जिसको वो जानता है, ठीक है। पिताजी इतना मजबूर हो गए, हो गए हैं अपने बेटे का प्यार पाने के लिए कि वो बोलते हैं कि मेरा बेटा प्रोडिगल ही क्यों ना हो जाए, लेकिन एक दिन वो वापस रिटर्न तो आए मेरे घर में, ठीक है। रादर देन वो चाहते हैं कि मेरा बेटा प्रोडिगल हो जाए, बल इसके बजाय, किसके बजाय, see him make and move his world. ऐसा ना हो कि मेरा बेटा घर से बाहर जाए और अपना ही दुनिया बाहर बना ले और वहाँ खुश रहे। पिताजी नहीं चाहते हैं कि जो बेटा है उनका उनसे दूर हो, समझ रहे हैं? तो यहाँ पे पिता के, पिता का जो बिहेवियर है उससे समझ में आ रहा है पिता को दो चीज़ का डर है। एक तो फियर ऑफ चेंज, पिताजी नहीं चाहते हैं कि कुछ चेंज हो, वो चाहते हैं कि फादर और सन एक साथ ही रहे। और उनका ये डिज़ायर भी दिख रहा है कि वो चाह रहे हैं कि अपने बेटे को लाइफ को कंट्रोल करे, भले ही उसके लिए बेटे का ड्रीम ही सेक्रीफाइस, सेक्रीफाइस क्यों ना हो जाए, समझ रहे हैं? वो चाहते नहीं कि बेटा उनसे दूर जाए और एक अलग दुनिया बसा ले, उसमें वो खुश रहे। वो चाहते हैं कि उनका बेटा एक प्रोडिगल सन बने, बाहर जाए, ठोकर खाए और फिर वापस मेरे पास आ जाए, इसमें वो खुश है, ठीक है। फिर आगे देखिए, shaping him, shaping from sorrow a new love. बोलते हैं कि भले ही इससे मेरे बेटे को दुख होगा, ठीक है, लेकिन इससे एक नया प्यार भी जन्म लेगा, वो ये बात यहाँ पे बोलते हैं। फिर आगे देखिए, लास्ट स्टैंजा पे आ गए अब हम लोग। इसमें लिखा है father and son we both must live on the same globe and the same land. अब यहाँ पे बोलते हैं कि हम पिता और बेटे को दोनों को इसी अर्थ पे रहना पड़ रहा है और इसी लैंड पे रहना पड़ रहा है। तो यहाँ पे ये दो लाइन में मानो पिताजी ऐसा चीज़ ऐसा व्यक्त कर रहे हैं कि वो मानो वो ट्रैप हो गए, वो वो मजबूर है अपने बेटे के साथ रहने के लिए, वो अपने बेटे को छोड़ नहीं पा रहे, वो अपना बेबसी को यहाँ पे एक्सप्रेस कर रहे हैं, ठीक है। ये मस्ट वर्ड से हमें पता चल रहा है कि इन दोनों को रहना पड़ रहा है, ठीक है। ही स्पीक्स, अब इस पोएम में पहली बार सन कुछ बोलता है, बेटा कुछ बोलता है। वो क्या बोलता है? बेटा बोलता है कि I can not understand myself, बोलता है कि मैं खुद को ही समझ नहीं पा रहा हूँ। Why anger grows from grief, grief मतलब सैडनेस। बोलते हैं कि मैं दुखी तो होता हूँ आपसे बात नहीं करके, ठीक है, पिता से बात नहीं करके, लेकिन पता नहीं क्यों ये दुख जो है गुस्से में बदल जाता है जब भी मैं आपको देखता हूँ तो। We each put out an empty hand longing for something to forgive. यहाँ पे वी मतलब फादर और सन दोनों ही एक दूसरे की तरफ हाथ बढ़ाते हैं, लेकिन वो हाथ क्या है, खाली है। हाथ खाली है बोलने का मतलब है कि दोनों एक दूस-, एक दूसरे की तरफ आगे आते हैं, लेकिन दोनों में ही इमोशन नहीं है, लैक ऑफ इमोशन, यही मेन कमी है यहाँ पे, ठीक है। Longing for something to forgive, दोनों ही को एक दूसरे, दोनों ही को ये बात रियलाइज़ है कि दोनों से ही कुछ ना कुछ गलती हुआ है, दोनों ही एक दूसरे को माफ़ करना चाहते हैं, लेकिन जैसे ही आमने सामने होते हैं वैसे ही इमोशन का कमी के कारण ना कोई बात हो पाता है और फिर से वो दुख जो है वो गुस्से में बदल जाता है। बेटा जब बाप पिता से दूर रहता है तो उसे दुख होता है काफ़ी कि अरे मैंने गलत कर दिया पिता के साथ, लेकिन जैसे ही वो पास आता है तो पता नहीं क्या हो जाता है, उसे गुस्सा आ जाता है, ठीक है। वही वो अपना बेबसी यहाँ पे एक्सप्रेस कर रहा है। उम्मीद करते हैं इससे आप भी रिलेट कर पा रहे होंगे, ठीक है।
चलिए, तो इसी के साथ ये poem एंड होता है। अगर हम इस poem का राइमिंग स्कीम का बात करें तो वो काफ़ी इरेगुलर है, कंसिस्टेंट राइमिंग स्कीम नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अ, यहाँ पे चाइल्ड अगर ए से रिप्रेजेंट करते हैं तो बिल्ड ए से हो गया, और किल्ड ये भी ए से कर देते हैं। नाउ नो हाउ इसको बी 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 कर देते हैं, ठीक है। उसी तरीके से वेयर इसको अगर ए करें तो मतलब इसमें भी ऐसा ही राइमिंग स्कीम होगा इसमें भी, लेकिन थर्ड और फोर्थ स्टेंजा में कुछ अलग राइमिंग स्कीम है। इतना ही बात याद रखिए बस। इसी के साथ ये poem एंड होता है। इस पूरे poem में हमें एक बात समझ में आ गया कि जो पिता है यहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा लाचार है, ठीक है, हेल्पलेस है पिता। और हेल्पलेस, इस हेल्पलेसनेस, पिता का हेल्पलेसनेस इस poem में तीन चीज़ों से पता चलता है। पहला तो लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है दोनों में। दूसरा हो गया कम्युनिकेशन डिफिकल्टी, दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर पाते हैं, साइलेंट रहते हैं। तीसरा हो गया लैक ऑफ कंट्रोल, पिताजी ये फील करते हैं कि वो अपने बेटे को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, ठीक है। इससे पिताजी का हेल्पलेसनेस दिखता है इस पूरे poem में। याद रखेंगे इतना बात। चलिए, तो इसी के साथ ये poem एंड हो गया। उम्मीद करते हैं आपको ये poem समझ में आया होगा, और जितना हम यहाँ पे लिख रखे हैं इसको आप भी लिख लीजिएगा अपने बुक में। ये सब की पॉइंट्स है या आंसर्स करने में आपको हेल्प करेगा, ठीक है। चलिए, वीडियो अगर अच्छा लगा तो आप तीन काम कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.